अगर आप जैसलमेर घूमना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि जैसलमेर में कहां घूमा जाए तो चलिए बताता हूं। जैसलमेर के सात प्रमुख पर्यटक स्थल हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। जैसलमेर में सबसे ज्यादा घूमे जाने वाले सात पर्यटक स्थल। पहले नंबर पर है patvo ki haveli. यह जैसलमेर रेलवे स्टेशन से करीब डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है। एक परिसर में पांच छोटी हवेलियों का एक शानदार समूह patvo ki haveli जैसलमेर में घूमने के स्थानों की सूची में सबसे ऊपर आता है। खिड़कियों और बालकनियों पर जटिल नक्काशी और उत्तम वॉल पेंटिंग और शीशे का काम हवेलियों की भव्यता को बढ़ाते हैं। इस विशाल हवेली में हवादार आंगन और साठ बालकनी है, जिनमें से प्रत्येक की विशिष्ट नक्काशी है जो इसके आकर्षण को बढ़ाती है। हवेली के संग्रहालय में आपको पटवा परिवार से संबंधित पत्थर के काम और कलाकृतियों का दुर्लभ संग्रह भी मिलेगा। अगर आप patvo ki haveli घूमने आना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे अच्छा जो समय है सितंबर से फरवरी के बीच। नेक्स्ट है बड़ा बाग। बड़ा बाग शाही परिवारों के मकबरे की एक श्रृंखला के साथ एक उद्यान परिसर है। बड़ा बाग राजस्थान के अतीत से संबंधित एक महत्वपूर्ण स्थान है। यह एक छोटी सी पहाड़ी पर स्थित है, जिसमें पहाड़ी के तल पर मकबरे या कहिए कब्रगाह के प्रवेश द्वार है। बगीचे में कई भूरे रंग की छतरियां हैं जो कि गुंबद, चकोर, गोलाकार या पिरामिड के आकार की बनी हुई है। आप यहाँ बगीचे में टहल सकते हैं और पक्षियों को देखकर इस जगह का लुत्फ उठा सकते हैं। बड़ा बाग देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी के बीच में है। नेक्स्ट है जैसलमेर का किला। थार रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर स्थित और एक विशाल रेत के महल जैसा दिखने वाला जैसलमेर का किला राजस्थानी वास्तुकला का प्रतीक है। भारत के इस सबसे बड़े जीवित किले में लगभग पांच हजार लोग आज भी रहते हैं और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल भी है। इस पीले बलुआ पत्थर के किले में विभिन्न द्वारों जैसे कि गणेश पोल, सूरज पोल, भूत पोल और हवा पोल से आप इस किले में प्रवेश कर सकते हैं। आखिर में आप बड़े प्रांगण में जाएंगे जिसे दशहरा चौक कहा जाता है। किले के अंदर लक्ष्मीनाथ मंदिर, जैन मंदिर, कैनन पॉइंट और पांच स्तरीय मूर्ति कला, मेहरवाल प्लेस और किला संग्रहालय जैसे कुछ प्रमुख आकर्षण हैं। इस किले में घूमने का सबसे अच्छा समय नवंबर से मार्च तक है।
नेक्स्ट है gadisar jheel. शहर के बाहरी इलाके में स्थित खूबसूरत gadisar jheel शांति चाहने वालों के लिए एकदम परफेक्ट लोकेशन है। इसका इतिहास चौदहवीं शताब्दी का है, जब ये पूरे शहर के लिए पानी का एक प्रमुख स्रोत हुआ करती थी। अब gadisar jheel एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है, जहां आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं और निकटवर्ती जैसलमेर किले और इसके किनारे पर मौजूद मंदिरों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। यदि आप सर्दियों में यहाँ घूमने आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर कई प्रवासी पक्षियों का जमावड़ा भी दिखाई दे सकता है। यहाँ आने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च के बीच है। नेक्स्ट है व्यास छतरी। व्यास छतरी बड़ा बाग के अंदर ही एक पर्यटक स्थल है और जैसलमेर के सबसे लोकप्रिय पर्यटक स्थलों में से एक माना जाता है। सुरुचिपूर्ण राजस्थानी वास्तुकला और जटिल नक्काशी के साथ सुनहरे रंग के बलुआ पत्थर की छतरियों की एक सरणी के साथ आप ये संरचनाएं देखने लायक बनती है। छतरियों की वास्तुकला को निहारने के अलावा आप एक तरफ जैसलमेर के किले को और दूसरी तरफ रेत के टीलों के सुंदर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। व्यास छतरी देखने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से मार्च तक है। नेक्स्ट है सैंड सैम ड्यून्स जैसलमेर। देश के सबसे प्रमाणिक रेगिस्तानी स्थलों में से एक है सैम सैंड ड्यून्स। सूर्य उदय हो या सूर्यास्त, यहाँ का नजारा आपको मंत्रमुग्ध कर देता है। आप यहाँ रेगिस्तानी सफारी का भी मजा ले सकते हैं या ऊंट की सवारी का आनंद ले सकते हैं। थार रेगिस्तान के केंद्र में कई कैंपिंग पॉइंट हैं। लोक नृत्य, रात में संगीत, प्रमाणिक राजस्थानी व्यंजन और राजस्थान की संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करने वाली अन्य दिलचस्प गतिविधियां सैम सैंड ड्यून्स में देखी जा सकती है। नेक्स्ट है खाबा किला। कुलधरा गांव के पास जैसलमेर में एक असामान्य सा अद्भुत संरचना वाला यह किला गांव के पालीवाल ब्राह्मणों का कभी निवास स्थल रहा है, जिन्होंने एक रात अज्ञात कारणों से इसे छोड़ दिया था। अब यह एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण बन चुका है। इस किले से आप गांव के सुंदर मनोरम दृश्य देख सकते हैं, साथ ही कई खूबसूरत फोटोज भी खींच सकते हैं। किले का आकर्षण और सदियों पुरानी कलाकृतियों वाला एक संग्रहालय कई इतिहास प्रेमियों को आकर्षित करता था। तो दोस्तों, ये थी जानकारी जैसलमेर के प्रसिद्ध पर्यटक स्थलों के बारे में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। तो गुड बाय दोस्तों, अगली वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय भारत।